माइक नमबर तीन से सकती है तो मुस्लिम कमेटी में तलाक क्यों जबकि हिंदू धर्म में तलाक का पर्था नहीं है मेरा गुजारी से है डाक्टर जाकीर से कि आपके जवाब पर सवाल पैदा हो सकती है अगर मुझे आप संतुष्ट पुर्वाग जवाब दे देंगे तो मैं इसी वक्त मुस्लिम धर्म कबूल कर लूँगा क्योंकि मैंने विभिन जलसों में गया और देखा कि हिंदू धर्म गलत है मुर्ती पूजा गलत है तो आज मुस्लमान भाईयों दस हजार बिस हजार की कुर्वानी करते हैं लेकिन पंच्ट रुप्या का एक बक्रा धाकार भैसा खरिद कर सारे आम में नहीं छोड़ सकते हैं और मुर्ती पूजा गलत है, मुर्ती पूजा गलत है, तो मैं आप से गुजारिस करूँगा, बार बार दर्खस करूँगा, कि आप मुझे सब्वुष्ट कर दिजिए, मैं इसी वक्त कबूल करूँगा. मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा, हिदाद देना अल्ला के हाथ में, मैं आपको जवाब दूँगा, इन्शाला भाई साब का सवाल है, कि इसलाम मजब में अगर कोई औरत गलती करती है, एक, दो, तीन, चार बच्चे है, एक, दो, तीन, गलती करती है, मुसल्मान उसे बादारी आउरत बन जाती है, हिंदू धरब में तलाग है य नहीं, तो इसलाम धरब में तलाग क्यों है, बेसिक आपका सवाल है, का इसलाम मजब में तलाग क्यों है, बराबर भाई सब, का इसलाम मजब में तलाग क्यों है, बराबर भाई सब, क्यों तलाग है, आपके इ Gospel of Matthew chapter number 5, उसमें पढ़ेंगे, वर्स number 31 और 32, it has been told of the old time that thou shall not give a bill of divorce, but I say unto you, पहले कहा गया था कि डिवोस देना गलत है, लेकिन मैं कहता हूँ, unless आपकी बीवी किसी और के साथ गलत काम करते हैं, फिर ही आप डिवोस दे सकते हैं, तो ये बाइबल में डिवोस की एक शर्त है, उसके लावा डिवोस नहीं दे सकते हैं, और हिंदू मदब में बिल प्रिवोस है, लेकिन ये आखरी मरहले पे आप इसको इस्तिमाल करना चाहिए, क्यूंकि निकाह एक मिसाख है, जो और कुरान मजीद में लिखा है, निकाह इस अ मिसाख कॉंट्रेक्ट बिट्वीन मिया भीवी, और और मर्द, तब शादी करते हैं, निकाह एक मिसाख है, स partner के साथ अकसर बिजनेत अच्छा चल जाता है कई बार partner आपको पसंद नहीं आता होता है कि ने तो आप क्या करते प्यार से उसके साथ पाट हो जाते हैं इसलिए जब यह contract आप मियां बीवी का करते एंशाल्ला हम जिंदगी बर तरह एक दूसरे एक साथ अच्छा रहेंगे लेकिन जब शादी होने के बाद, चण साल बाद, हो सकते है दो साल बाद, चार साल बाद, हो सकते है दस साल बाद, आपको पता लगता है क्या, हम लोग एक दुस्य के Ahreya ke compatible नहीं है, जरूरी नहीं है कि बीवी गलत होना ये या शोहर घलत होना चाहिए बोश से बार दोनों अच्छे वट compatible नहीं है तो अगर मिया बीवी compatible नहीं है हो सकता है दोनों अच्छे है लेकिन compatible नहीं मतलब इनों में बराबर जचता नहीं है आप आएंगे मगरबी मुल्क के जो कस्टम्स है रीटी रिवात अलग है हिंदुस्तान के अलग है बहुत से बार साथ में करेंगे तो नहीं मिलेंगा ना इस्टन कल्चर अलग है हम सब्वेता में मानते हैं हम मौडेस्ट है वो वेस्टन कंट्री में बिक्नी में घुमते मेरा जवाब पुरा नहीं हुआ मेरा जवाब पुरा नहीं हुआ तो अगर आपकी बिक्नी में घुमेंगे तो आप तो बोलेंगे वह जाओ अपने अपने घर पे जाओ वेस्टन कंट्री में चलता है उनकी बिक्नी में घुमते उनको कोई फरक नहीं और हो सकता है कि दोनो तो आईसे मुक्चे पे कुरान मजीद में अल्ला सुभानाओ ताला ने तरीके दिखाई किस तरीके से तलाख होना चाहिए जब तलाख होता है तो तलाख के कुछ शरायत है कि पहले आपस में बीवी और शोहर बात करें कहीं क्या प्रॉब्लम में ऐसे ने कि अगैघा बीवी नमक जयादा धाली खाने में आपने बीवी तलाख तलाख अब नमक नहीं जयादा प्संदो बोलो बीवी और नमक कम दालो बेटके बात तो करो तो कुरान मुझी इतनी लिखा है पहले आपस में बात होना चाहिए आपस में बात करके अगर problem solve नहीं होता है तो आर्बेटर लेक्या हो बीवी के घर के तरफ से बीवी के तरफ से एक आर्बेटर लेक्या हो समझ़ोता के लिए शोर के तरफ से एक को बड़े को लेक्या हो समझ़ोता के लिए एक मीटिंग करो problem solve करो समझ़ोता हो जाता है फिर भी रे problem solve होता है तो फिर आप तलाग दे सकते हो तलाग देने का तरीक है तलाग तलाग ने तलाग दो फिर तीन महिने रुको फिर ट्राइल पिरिड है इद्धत का मुखा इस दर्मियान तीन महिने में आपने तो बड़े जोड से बोले मैं बीवी के बिना रहे सकता हूँ दो हफते में आपको डाला डेका बाँ मालूम पड़ता है आप बो ले बाई बीवी का अपिस ले कि आ जाओ अब रुजू करो कोई प्राप्लम ने तो ये ट्राइल पिरिड भी अल्ला ताला ने दिखाया है अभी मैं आपसे सवाल पूछना जाता हूँ भाई साब अगर आपकी एक बेहन है आप अपनी बेहन के लिए अच्छा शोहर तलाश करते बाई साब आपसे सबस्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् करती हूं मैं उसे प्यार करती हूं फिर भी यह रोज मुझे आके शराब पीके मारता है आप जाके उसे बात करेंगे भी क्यों शराब पievous ने मुझे मज़ा आफ और आपके समझाने के बात फिरिव्यों नहीं मानता है हर रोज मारता है आप अपनी बहन को पसंद करेंगे कि उसके साथ ही जिए या पसंद करेंगे वो तलाक लेके दूसरे के साथ शादी करें मैं आप से पूछना चाथा हूँ अगर आपकी बहुत चलता है कि आदमे अच्छा नहीं है शराबी है जुवारी है रोज आपकी बहुत हरकत करता है अपने दोस्तों आपकी भेन के साथ सोने के लिए तो आपको पता चलेंगा तो क्या करेंगे आप पसंद करेंगे आपकी भेन इसको जहलते रहे या पसंद करेंगे बाउस को छोड़ो दूसरे से शादी करो आप क्या पसंद करेंगे हिंदू को छोड़ो मुस्लिम को छोड़ो आप क्या मिलना है तुम उसी का सेवा करो यह जो है जब हो जाती है जबंकी बात में कर रहा हूं तो तुम से नहीं पूछ रहा हूं मैं आप से पूछ रहा हूँ कि आपने अपने बेहन से कहा कि भै अपने शोगर की आप खिस्मत करो खिस्मत करने के बाद भी रोज मारता है उसकी क्या गलती बिचारे आपकी बेहन की आप बोलेंगे बरदाश करो आपको कल कोई मानने लगेंगा रोज आप खिस्मत करने लगेंगा आप बरदाश करेंगे आपकी बीवी आपको रोज मारेंगे आके बेलंसे बेलंसे रोज मारेंगी वह अच्छी माशिल आर्स की है रोज आपको मारेंगी आप उसको तनकाल लेके देंगे रोज आपको मारेंगे क्या कर रही है क्वान रिक्योंज मैं आप से पूछता हूं आपकी बीवी रोज आ कि पाकिस्तान रिपोर्टार में भाइसाब पाकिस्तान को छोड़ो मैं आप और दो से भाई साब सुनो मेरी बात ना पाकिस्तान को छोड़ो हिंदुस्तान को छोड़ो मैं आप से सवाल पूछ आप मुझे सवाल किया मैं आप से सवाल पूछता हूं पाकिस्तान में क्या हो रहा है छोड़ो मुझे भी आपकी फिकर है आपको अगर आपकी बीवी रोज मारती ह हें भार आपको मारती है रोजा के भारी रेष्च करती है आप क्या करें एंगे समझ समझ ती आ कुद्धा हो प्रीजिक कठ्ठी है तुम कर रही ऐगा है तुम्हां ल करें तुम अगर रही हैं तुम सब्सक्राइग नहीं क्लीर के के अंदर तलक का तो हम बात ने करेंगे भाई साब आप दिखने में कैसे मुझे नजर आ रहा टेलेविजिन पे मैं बोड़ आपकी बीवी अगर एक दो मट्टी करती है आप क्या उसको किले से बांदेंगे वो एक जापड़ आपको मारेंगी आप गिर जाएंगी फिर आप क्या करेंगे बोलो हम लों का जो आउरत है रोज मंदिर जाती है और प्रार्थना करती है अरे बाई साब आपको अच्छी बीवी मिली है इस वार हमारे पती के लिए लंबी उमर चाहिए बाई साब आपकी बीवी बहुत अच्छी है हम लिल्ला मैं आपकी बीवी की बातने कर रहा हूँ मैं केह José हूँ अगर हाइपोधोटिकव है मैं आपकी बीवी इस इह होती है आपको भगवां ने अच्छी बीवी दिए तो आप किसमत वाले है अगर आपकी बीवी सायीन नहीं उती तो आप क्या करते थे जो किशार 2% हो सकते हैं। लेकिन आम में नहीं और मुस्लिन यहां करण की बात कर ओलों क्या करते थे हैं। हम मुसलमानों के समख में जाते हैं जाते हैं कि मकार ब्यूद कर दोयां देखते हैं। अगर आपकी बीवी आपसे ऐसी हर्कत करने लगी या आपका बहणों भी आपके बहण को रोज मारता तो आप क्या करेंगे एक पसंड होगा दो पसंड बोलते हूं अब क्या करेंगे मैं तो कदापी तयार नहीं हूंगा नहीं चोड़ देंगे ना ने चोड़ूंगा नहीं उसको क्या करेंगें मैं कीले में बंद करके रखूंगा अरे आप नहीं बंद कर सकते ना वो आपसे ताकत वरे भाई साब नहीं नहीं अरे है अब आपकी बीवी है भाई साब अच्छ सवाल पूछ तो आपके साथ इसी हरकत हुई आपकी भेन को अगर कोई रोज मारता है आपका भेनोवी रोज परिशान करता है लाल पीला करता है शराब पीता है जुवारी है तो आप क्या बोलेंगे भेन को मैं तो कड़ा पी तयार नहीं होगा यह बात में ने ने क्या बोलेंगे आप अपने बेन को बेन को बोलेंगे कि ने छोड़ दो नहीं तुम जा उसके कदमों में जाके पड़े रहो तो कदमों में ही मारता है उसको कदमों में ही तुम मर जाओ कदमों में ही मर जाओ तो क्या ये इंसानियत है नहीं अईसे धर्म को मानते हैं जो शोहर अगर पती के दुवारा मारे जाते हैं तो जन्नत का हगदर हो सकते हैं यह किदर लिखा है आप ऐसी किताब में मानते हैं अगर ऐसी किताब में लेगा तो हर शोहर अपने बीवी को मानने लगेंगा न हर शोहर मानने लगेंगा बोलेंगा आप जो बोल रहे हैं इसी लिए जितनी नाइंसाफी आरतों पे हो रही इंदूस्तान में उसकी वज़े ये है कि हिंदू आरतों पे जब नाइंसाफी होती है वो चुप चाप जहन करते है क्यों उसको आवाज उठाना चाहिए मुसल्मान आरोते आवाज उठा दिये तो आपको दिखने में आता है जो आप बोलते हैं तलाक कितने लोग का तलाक यहां पूछेंगे मज़पिज में लाखो लोगे कितने लोग का तलाक हो तो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा आपको बाई साब यहां पकर सर्वे लेंगे कितने लोग का तलाक हो एक फिसद भी नहीं मिलेंगा अभी तो हिंदू राश्ट है जो कोट में बैद कर दिया जाते हैं इसलिए तलाक अगर तलाक की फिसद देखी जाएंगी तो मैकसिमम मैकसिमम दो या तीन फिसद होंगा लेकिन ये दो या तीन फिसद पर जो Co बोता है हो सकता है पांच फिसद प्र जूम होरहा है freaking आवरतह शुटा रही है हिंदू के अंदर कितना जूम हो रहा है वह सेयन कर रहे है क्योंक고 लोग बोलते कि यह वो जाएंगी जन्नस में क्या सही है यह ऐसा धर्म हो सकता है कि जुम करे अने तुम्हारा शोहर तुम्हारा इश्वर वो शराबी भी है जोवारी भी है तुमको मारता भी है तुम्हारे साथ दोस्तों से भलातकार कराता है फिर भी इश्वर कैसा इश्वर इश्वर एक है तुम्हारा शोहर नहीं शोहर इश्वर नहीं है बाई साब इश्वर एक है उपर वाला इश्वर है शोहर कभी इश्वर होता नहीं हाँ शोहर की इश्वर करना चाहिए लेकिन इश्वर करने की हद होती है अगर हद से बाहर हो जाता है तो इसलाम में इजाज़त है कि वो अलग हो सकते है शोहर की इज़त करो ये भी कहा गए शौर को कि बीवियों के अच्छा बरताओ करो अल्ला के रसूल फर्माते है कि सबसे अच्छे मुस्लिम वो जो अपने खांदान के लोगों से अच्छे है खुसूसां अपनी बीवियों के था तो कुरान में लिखा है और अधिस में भी लिखा है कि आप अपनी बीवियों की देखबाल करना चाहिए और बीवियों से कहा गया है कि आप अपने शोहर की देखबाल करना चाहिए कुरान में लिखा है सुरे बकरा में सुरा नमबर दो आयत नमबर 187 में बीवियां शोहर का लिबास है और शोहर बीवियों के लिबास है लिबास मतलब एक दूसरे को सहरा देते एक दूसरे को प्रोटेक करते एक दूसरे को ब्यूटिफाइ करते है ये इसलाम है इसका मतलब ने कि अपने शादी कर दिये तो जल्म भी करो इसलिए सबसे ज्यादा अगर आउरतों पे जुल्म हो रहा है वो हिंदूस्तान में हो रहा है गाउं गाउं पे जुल्म हो रहा है लेकिन आवाद ने उट विए आपज्टे से भाई एगर होईगा आउरत कीसे नजाओपाहींगी आप जेसे भाई हैं जो बोलेंगे के कदम में पड़ो मर जाओ जन्नत में जाएंगे तो कौन बेंद दुआ करेंगी काईसा भाई उसके पास हो कौन बेंद दुआ करेंगी बोलेंगे मेरे पे जुल्म हो रहा मेरी जन्नम बन रही है और मेरा भाई बोलता है जन्नत जाएंगे कैसा ये कैसा इन्साफ है इसे लोग दूआ करेंगे इसे बाई से मुझे निजात दो ये बाई से छुटकारा दो और इसलाम में जल्म करना हराम है जल्म बरदाश करना हराम है आप अगर जालिम का साथ देंगे तो आप भी दोशी है वो जन्नत में तो जाएंगी तुम जाएंगे नर्क में समझे भाई साब भाई साब इसलाम में भाई का धर्म है कि अपनी भेंगी रक्षा करे अगर भेंट पे जुलम हो रहा भाई बोलेगा जाओ जाओ तो भेंट तो हो सकता है स्वर्ग में जाए बिचारी भरताश करिए, तुम नर्ख में जाएंगे, तुम को कुण बचाएंगा, क्या बाई साब, आप नर्ख में जाना चाहते हैं स्वर्ग में, बाई साब, जिससर मानता हूँ आपका बाद, आप स्वर्ग में जाना चाहते हैं नर्ख में, स्वर्ग में ही तो जाना चा आप क्या करते थे हाँ वो धर्म होना चाहिए जो सारे इनसान को यक्सा मानता है कुरान शरीफ में लिखा गया है सुरह अजुरात में सुरा नमर उन्चास आयत नमर तेरह में ए इनसानों हमने तुमें एक जोड़े से बनाया मर्द और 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 आपको तक्सीम किया एक कबाईल में ताकि आप एक दूसरे को पहचान सको ना कि आप एक दूसरे से नफरत करो और सबसे बहतरी इनसान वो जो तक्वा रखता है जो अल्ला सुबानाओ ताला के कहने पर अमल करता है इसे कहते हैं तक्वा कुरान में एक इनसान दूसरे इनसान से उचा कैसे हो सकता है ना जिन्स के बुनियाद पे, ना पैसे के बुनियाद पे, ना रंग के बुनियाद पे, ना देश के बुनियाद पे, लेकिन तक्वे के बुनियाद पे, तक्वा मतलब God Consciousness, Righteousness, Piety, आप अच्छे इंसान बन सकते जबी आप अच्छे इंसान होंगे, Righteous इंसान, आप मुओं में मरो क्यूंकि आपका मदब कहता है अब कि आपका मदब सही कहता है ऐसा तलाक करना तो सही नहीं लग रहा है और भेन के उपर गोड़ों हो रहे लग जो कम परसंट में देखे जा रहे हैं आपको कैसे बता है आप को बोलती है चुप चाप रहो तो अवाद भी ने तो मालूम कैसा पढ़ेंगा कमस कब मुसल्मान औरते आवाद उठा रहे ना चुकर देखा गया देखा गया क्या देखा गया है यह पुछना चाहता हूं आपसे कि अगर जुम हो रहा है आपने बोले कि उसे चुप चाप सहन करना चाहिए अगर ऐसा करें तो अकसर आदमियो जुम करने लगेंगे मुसल्मान तोचेंगे ज्यादा जुम करेंगा तो मिचारी छोड़के चले जाएगी मैं पहस जाओंगा खाना मुझे पकाने पड़ेंगा फिर परावन ना चोड़के भाग जाएगी तो हिंदू तो अच्छा भाया मारो भी कुछ भी करो एश करो र समझने हैं आप समझने हैं लेकिन कबूल करना मुश्किल पड़ता है क्योंकि देखा गया कि जितने बीवी को तलाग दिया गया उसकी दुबारा साधी अगर नहीं करा सका तो वह बेचिया बन जाती है बाजार में जाके जिस्म बेचती है अगर आपके ये राहे तो आप दूसरी शादी करा हूँ ना इसलाम में दूसरी शादी करना अच्छी बात है हमारे रसूल मुम्म्मस ने पहली बीवी जब की शी वास विड़ोड उनके शोर मर चुके थे अब समझे ना और जितनी भी बीवी यां जो मुम्मस वासली की ए आपके छोर के अकसर इधर विड़ोड़ थे या डिवोस्य थे आप समझ रहें न तो इसलाम में अच्छी बात अगर आप डिवोस्य से जादी करते हैं उसमें बुरा थोड़ी है, हमारे हिंदुस्तान में एक कलंग है, डिवोसी से शादी करना, इसलाम में ने, सहाबा की दोर में, सहाबिया भी अच्छी थे, सहाबा भी अच्छे थे, दोनों पर लेखने हैं, तो अल्ला के रसुलने कहा, छोड़ दुरसरे से श डॉन्ट ट्राइट टू पुट अस्क्वेर इना राउंड ओल अगर स्क्वेर को राउंड में डालेंगे फिट नहींगा अगर फिट नहीं हो रहा है तो आप पाट करो अच्छे तरीके से प्यार से मुबबत के साथ उनको खाली पीजी कोट के अंदर जाके एक दूसरे कपर हथ तो आपको पता है लेकिन मानना मुश्किल आपकर आओ भाई समना जी और एक सवाल चिपा हुआ है जो थोड़ा उनका खुला सा कर देते तो मैं सोच विचार के देख लेता क्या सवाल आपका सोच विचार क्या आपको जवाब देने के बाद भी आप बोलते मानते लेक कि कबूल करना मुश्किल है